आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में हमें गिवन है कि moulting of second instar larva of Ascaris occurs in, यानी Ascaris के सेकेंड इंस्टार लार्वा की मोल्टिंग जो है वो कहाँ होती है। तो हम सभी ने Ascaris की लाइफ साइकिल पढ़ी है। इसमें क्या होता है, फर्स्ट ऑफ ऑल जो इन्फेक्टिव लार्वा होता है, इन्फेक्टिव लार्वा होता है, ये इन्फेक्टिव लार्वा जो है ये ह्यूमन द्वारा इंजेस्ट किया जाता है, इंजेस्टेड बाय ह्यूमन। अगर कोई ह्यूमन इस इन्फेक्टिव लार्वा को इंजेस्ट कर लेता है तो ऑफकोर्स वो इन्फेक्टेड होगा। फिर यहाँ से ये इन्फेक्टेड लार्वा कहाँ जाता है, ये जाता है स्मॉल इंटेस्टाइन में। अगर हम स्पेसिफिकली बात करें तो स्मॉल इंटेस्टाइन के डुओडेनम वाले पार्ट में। फिर वहाँ से ये डुओडेनम की वॉल्स को क्या करता है, पेनिट्रेट करता है और इवेंचुअली ब्लड में जाता है। ब्लड में जाने के बाद ब्लड फ्लो के साथ साथ ये कहाँ जाता है, लंग्स में जाता है। और लंग्स ही वो जगह है जहाँ पर इसकी क्या होती है, मोल्टिंग होती है। ठीक है, अब नेक्स्ट लंग्स में जाने के बाद क्या होता है, या तो ये लार्वा कफ हो जाता है या फिर वापस स्वॉलो कर लिया जाता है। फिर वहाँ से अगेन ये जाता है स्मॉल बाउल में, स्मॉल बाउल में जहाँ पर इसका फाइनल डेवलपमेंट जो है वो होता है। डेवलपमेंट के बाद एग्स जो हैं वो फीसिस के थ्रू बाहर आते हैं और अगेन ये एग्स कैसे होते हैं, अनफर्टिलाइज्ड एग होते हैं। फिर ये बाद में आगे जाके फर्टिलाइज हो जाते हैं और इन्फेक्टिव लार्वा फॉर्म करते हैं। तो हम यहाँ एग्स को यहाँ सिंपली लिख देंगे आउटसाइड। ठीक है, एग जो है वो बाहर आ गए ह्यूमन की बॉडी से, इन्फेक्टेड ह्यूमन की बॉडी, बॉडी से, फिर वो फर्टिलाइज होते हैं, फिर वो इन्फेक्टेड लार्वा में कन्वर्ट हो जाता है और ये इन्फेक्टेड लार्वा अगेन ह्यूमन द्वारा इंजेस्ट कर लिया जाता है। अगर तो वो अगेन डुओडेनम में जाएगा जहां उसकी पहली मोल्टिंग होगी, और सेकेंडली वो कहाँ जाएगा, लंग्स में, जहां उसकी दूसरी मोल्टिंग होगी। यानी मोल्टिंग होगी किसकी, सेकेंड instar larva की। तो हमारे इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो गया हम देखते हैं। फर्स्ट ऑप्शन है इंटेस्टाइन, जो कि गलत है, इंटेस्टाइन में सेकेंड instar larva की मोल्टिंग नहीं होती। सेकंड ऑप्शन है सैंड, तो ये भी गलत है। थर्ड ऑप्शन ब्लड वेसल्स भी गलत है, और ऑप्शन फोर लंग्स जो है वो हमारा करेक्ट आंसर है, क्योंकि हमने यहाँ भी, भी मेंशन किया था कि लंग्स में सेकेंड instar larva की मोल्टिंग होती है। ठीक है, तो यहाँ पर लंग्स ऑप्शन फोर हमारा करेक्ट आंसर है। That is moulting of second instar larva of Ascaris occurs in lungs.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।